हेलो दोस्तों, NXT NEWS में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के NXT NEWS में हम लोग बात करने वाले हैं 67th BPSC से रिलेटेड कुछ news है। और आप सबको बता दें UPSSSC PET का जो है answerkey इस सप्ताह जारी नहीं किया गया, तो इससे रिलेटेड भी कुछ news है। आप सबको बता दें कि UPSSSC बहुत बड़े बदलाव के साथ PET का result और answerkey जारी करेगा, जिसकी वजह से इसमें देरी हो रही है। और वो बदलाव क्या है जो कि आप आगे वीडियो में देखेंगे। और आप सबको बता दें कुछ joining से रिलेटेड भी news है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं आज के NXT NEWS को। लेकिन उससे पहले कहूँगी कि अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं आज के NXT NEWS को। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे bpsc exam के बारे में। आप सबको बता दें कि bpsc का जो exam है वो होना है आपका 12 दिसंबर को 67th bpsc exam. और इसको लेकर के बहुत सारी news आ रही है कि exam जो है वो पोस्टपोन हो सकता है, क्योंकि बिहार में पंचायत चुनाव होना है और 12 दिसंबर को ही अंतिम चरण का चुनाव है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ये news है कल के दैनिक भास्कर का ये news है। यहाँ कहा जा रहा है bpsc की परीक्षाओं पर पंचायत चुनाव का असर नहीं, परीक्षा नियंत्रक बोले निर्धारित तिथि पर परीक्षा लेने की कोशिश। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं ये पूरा news क्या है, इसमें क्या कहा जा रहा है। तो अब bpsc के और भी बहुत सारे एग्जाम्स हो रहे हैं जिसके लिए यहाँ पर news है। तो चलिए हम देखते हैं। यहाँ कहा जा रहा है बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षाएं बाढ़ या चुनाव की वजह से बाधित हो सकती है क्या? भास्कर ने इस सवाल, इस सवाल के साथ ही bpsc के संयुक्त सचिव व परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार से गुरुवार को बातचीत की। उन्होंने बताया कि जहां से जिला प्रशासन यह सूचना दे रहे हैं कि वहां बाढ़ से दिक्कत है, उन सेंटर को बदला जा रहा है। 29 अगस्त को होने वाली ऑडिटर की परीक्षा के लिए मुजफ्फरपुर के 2 सेंटर को बदला गया है और इसकी जानकारी भी सार्वजनिक कर दी गई है। बाढ़, बाढ़ का पानी अब घट रहा है और मुजफ्फरपुर को छोड़ किसी अन्य जिले के जिलाधिकारी ने सेंटर बदलने की मांग नहीं की है। इसका मतलब है कि ऐसी विपरीत परिस्थिति नहीं है, परीक्षार्थी को बहुत ज़्यादा दिक्कत सेंटर तक पहुंचने में नहीं होगी। आगे कहा जा रहा है पंचायत चुनाव का असर नहीं। बिहार में पंचायत चुनाव 24 सितंबर से शुरू हो रहे हैं। आयोग की कई परीक्षाएं सितंबर माह में है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक कहते हैं कि जो भी तिथियां आयोग द्वारा दी गई है उस पर पूरी कोशिश होगी कि परीक्षाएं लें, क्योंकि कोविड की वजह से पहले ही परीक्षाओं में देरी हो चुकी है। सहायक अभियंता सिविल की परीक्षा की तिथि 2 बार बढ़ाई जा चुकी है, इसलिए जिला प्रशासन के से परीक्षा केंद्र मिल जाएंगे तो परीक्षाएं जरूर होगी। सरकार के निर्देश या हाई कोर्ट के फैसले से ही बदल सकती हैं तिथियां। bpsc ने आयोग में एलडीसी पद के लिए आवेदन मांगे थे, अभ्यर्थियों ने आवेदन भी किया था। इसकी परीक्षा के लिए अब एक तिथि की घोषणा नहीं की गई है।
अमरेंद्र कुमार ने कहा कि इसमें दो परीक्षाएं ली जाएगी, दोनों में ऑब्जेक्टिव सवाल पूछे जाएंगे, कंप्यूटर टेस्ट भी लिया जाएगा। उन्होंने बताया कि कोशिश होगी कि नवंबर में यह परीक्षा ले ली जाए। बताया कि सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगितात्मक परीक्षा संभावित तिथि 12/12/2021 दी गई है। यह परीक्षा भी समय से लेने की पूरी कोशिश की जाएगी। जब सरकार का ये निर्देश या हाईकोर्ट का फैसला आए तो तिथि में परिवर्तन संभव है। यहाँ कहा जा रहा है सड़सठवीं जो bpsc का प्री exam है वो भी 12/12/2021 यानी कि 12 दिसंबर को इसका Exam date दिया गया है, जिसको कि समय से लेने की पूरी कोशिश होगी जब तक कि हाई कोर्ट का कोई निर्देश ना हो। तो दोस्तों सड़सठवीं bpsc वाले आप लोग ये सोच करके माइंड सेट ना करें कि दिसंबर में आपका पेपर नहीं होगा। यहाँ कहा कह रहे हैं जो हमारे सचिव हैं कि exam हो सकता है। तो ये तो थी bpsc से news. चलिए अगले news को देख लेते हैं। तो अगला जो news है वो है, आप सबको बता दें, चयनितों की joining अटकी। तो देखते हैं कौन से चयनितों की joining अटकी, उसके बाद हम लोग UP triple S C PET से रिलेटेड news देखेंगे कि आखिर वो कौन सा बदलाव होगा आंसर की और result में। तो ये जो news है ये देख सकते हैं आप, सहायक अभियंता के एक सौ उनचालीस चयनितों की joining अटकी। सम्मिलित राज्य अभिनियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 के तहत सहायक अभियंता के पदों पर औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति अटकी है। परीक्षा परिणाम जारी हुए पाँच महीने बीत चुके हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक सप्ताह पहले औपबंधिक रूप से चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें शासन को भेजी है। नियुक्ति की संतुष्टि के बाद अब चयनित अभ्यर्थियों का मेडिकल परीक्षण और पुलिस वेरिफिकेशन होगा, इसके बाद joining मिलेगी। आयोग ने तेरह अगस्त से सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के तहत सहायक अभियंता के दो सौ इक्यासी पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू की है। वहीं सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 के तहत सहायक अभियंता के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को अब तक नियुक्ति नहीं मिली है। आयोग ने सम्मिलित राज्य अभियंत्रण अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2019 का परिणाम इस साल 26 मार्च को जारी किया था। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं ये जो है 2021 का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है, जबकि 2019 वालों को अभी तक joining नहीं मिली है। यहाँ इनका जो result आए पाँच महीने हो गए हैं और इनका जो फाइल है वो शासन को भेज दिया गया और फिर भी अभी तक इनकी joining नहीं हुई है। तो ये तो बहुत ही दुखद बात है, कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में सारी भर्तियों का यही हालत है। result आए एक एक साल हो जाता है लेकिन joining नहीं होती है समय पे। तो ये सहायक अभियंता से रिलेटेड news है जिसमें कि एक सौ उनचालीस चयनितों की joining अभी तक रुकी है result आने के पाँच महीने के बाद भी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये बहुत ही ज़्यादा दुखद है किसी भी अभ्यर्थी के लिए कि उनका सिलेक्शन हो जाता है और joining नहीं दी जाती है समय पर। तो ये तो बात हो गई joining से रिलेटेड। चलिए अब हम हम लोग अगला news देखते हैं पीईटी से रिलेटेड। तो दोस्तों यहाँ कहा जा रहा है पीईटी के अभ्यर्थियों को मूल ओएमआर शीट भी देगा आयोग। तो ये पूरा क्या news है, तो चलिए हम लोग देखते हैं। ये भी एक इसी से रिलेटेड news है। यहाँ कहा जा रहा है भरोसा दिला बढ़ाने के लिए पीईटी की ओएमआर शीट भी देगा आयोग। अब पहले तक आपको आंसर की मिलता था, आप अपना मार्क्स देखते थे, अब आपको अपना ओएमआर शीट भी मिलेगा, जिससे कि यहाँ पर जितनी ट्रांसपेरेंसी रह सके और पता चल सके कि यहाँ पे धांधली नहीं हुई है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं अभ्यर्थी ओटीपी से डाउनलोड कर सकेंगे शीट। कई प्रतियोगी परीक्षाओं में ओएमआर शीट में हेराफेरी व छेड़छाड़ के लगने वाले आरोपों को देखते हुए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एससी किसी भी विवाद से बचने के लिए बड़ी पहल करने जा रहा है। आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी के नॉर्मलाइजेशन स्कोर व व्यक्तिगत स्कोर के साथ मूल ओएमआर शीट भी उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। ऐसे में अभ्यर्थियों को अपनी ओएमआर शीट के लिए आरटीआई या कोर्ट की शरण नहीं लेनी पड़ेगी। आयोग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि पीईटी की उत्तर कुंजी जारी कर ऑनलाइन आपत्तियां मांगने की योजना पर काम हो रहा है। तो आपका जो ये है उत्तर कुंजी, जो आपका आंसर की है, वो अगले सप्ताह जारी कर दिया जाएगा, ऐसी जानकारी कल ही प्राप्त हो गई थी। तो दोस्तों आप सबको बता दें कि यहाँ पे तैयारी बहुत ही अच्छे से की जा रही है हर चीज़ की, जिसकी वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है और जल्दबाजी में आयोग कुछ भी गलत नहीं करना चाहता जिससे कि इन पर आरोप लगे। तो दोस्तों आपका जो उत्तर कुंजी है, जो कि आंसर की है, वो इस सप्ताह जरूर आ जाएगा। और आप सब बार बार कहते हैं cutoff पे वीडियो लाने के लिए, तो cutoff पे वीडियो आज शाम तक आ जाएगा। और अभी तक आप लोगों ने पोल में हिस्सा ना लिया है तो जाके ले लें। कम्युनिटी में मैंने एक पोल कंडक्ट कराया है, वहाँ जाके आप लोग वोट करें। अलग अलग भर्ती के लिए मैंने अलग अलग पोल कंडक्ट कराया है। A G T A new vacancy के सुपरवाइजर के लिए अलग है और बाकी लेखपाल वगैरह के लिए अलग है। तो यहाँ आगे कहा जा रहा है, साथ ही ओएमआर शीट की स्कैनिंग का काम शुरू करने की तैयारी है। इसके लिए एक माह का लक्ष्य तय किया गया है। स्कैनिंग पूरा होने के बाद अभ्यर्थियों के स्कोर नंबर आ जाएंगे। यह पूरी कार्यवाही 15 अक्टूबर तक पूरी हो जाएगी। यहाँ कहा जा रहा है आयोग ओएमआर शीट उपलब्ध कराने की तैयारी कर रहा है। अभ्यर्थी ओटीपी के जरिए ओएमआर शीट डाउनलोड कर सकेंगे। प्रवीण कुमार चेयरमैन का कहना है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन का कहना है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग अपना ओएमआर शीट भी देख सकेंगे जिससे कि पूरी ट्रांसपेरेंसी होगी और किसी को भी आरटीआई वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या कोर्ट से ऑर्डर नहीं लेना पड़ेगा अपना ओएमआर शीट देखने के लिए, जैसे कि पहले तक होता था। तो ये थी न्यूज़ पीईटी से, जो कि इतने बड़े बदलाव के साथ आपका सब कुछ इस बार काम चल रहा है। तो दोस्तों ये था आज का न्यूज़। अगर आपको आज का न्यूज़ पसंद आया तो आज के NEXT NEWS को लाइक करें, कल के NEXT NEWS के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको अगला वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.